Hello students, welcome back to the class. So here in this lecture we are going to start with your second unit that is the microscopy and training. Last lecture मां आपने खाली basic introduction जोयूतु। अगे आपने फर्स्ट टोपिक ही स्टार्ट करी सुु। So introduction and historical background. साथी पेला microscope नो introduction आपने जोसु। अने तो के एनो historical background, एटले के microscope नो सोध थाई, microscope पेला कोने बनाई हो, कई रिते बनाई हो, के बदा विसे आपने बात करी सु। So for thousands of years, people were aware about the effects of microorganisms. Okay, 1000 वर्स अचु पेला पन अने 1000 वर्स अचु धी, microorganism नी effect लोकोने खबर हती। के microorganism कई-कई जगे यूज थाई चे एना विसे लोकोने जाण होती हो, के 1000 वर्स अचु पेला effect of microorganisms in the rotting food, okay, food कोई सल्तु वोई तो एनी अंदर microorganisms प्रेजंट होई चे, okay देन, fermentation by the yeast, okay, दूद मांसी दाई बन्यावा अमाटे, fermentation नी प्रोसेस यूज करता दाई जुज ते आथोला हो अमाटे, यह बधे जगे यह पन, fermentation नी प्रोसेस यूज थाती होती। एटले के अन्या काईक microorganism नी effect शूचे बधी effect लोकोने खबर हती, okay, infectious diseases, disease वीशे पन खबर हती लोकोने, without being aware about the existence of microbes themselves, okay, microorganisms आवा कोई, living organism अस्तित्व धरागा छे यूँ, खबर नोती ते याल, okay, microorganisms काई छे वीच खबर नोती पन, तो के microorganisms नी जे effect छे, ये बधी effect वीशे लोको अवेर हता, के आवा fermentation थाई छे, ए खबर हती, okay, disease थाई छे, खबर हती, food सडी जाए, okay, तो ए बधी लोकोने खबर हती, पनी के ना लिदे सडे छे, microorganisms नी presence छे, एना लिदे सडे छे, एना लिदे fermentation थाई छे, ए लोकोने त्यारे खबर नोती, okay, microorganisms बेक्टेरिया आर टू स्मॉल टू बी सीन बाइ अने अपने नरी आंखे जोए सकता ना थी, ये बहु नानी साइज ना होई छे, okay, and that is the reason why they are referred to as the microorganisms, okay, बेक्टेरिया बहु स्मॉल साइज ना असे, के ने आपने नरी आंखे जोए सकता ना थी, okay, एने जोवा माटे काई, एनु मेगनिफिकेशन के कहीं करवू पड़े तो आपने microorganisms ने जोई सकीए, बेक्टेरिया ने जोई सकीए, बेक्टेरिया बहु नानी साइज ना चे एटले एने microorganisms तरीके ओड़खवा माँ आवे छे, okay, micro-size ना हसे, they must be greatly magnified to be clearly seen and studied, okay, आपने बेक्टेरिया ने जोवा ह होई, okay, clearly seen, clearly आपने जोवा होए एथवा तो एने study करवा होए तो एना माट एनु मेगनिफिकेशन करवू जरूरी छे, okay, आपने के एम मोबैल माँ जूम करिये, एम आपने एने मोटू करवू जरूरी छे, okay, एनु मेगनिफिकेशन करवू जरूरी छे, so the microscope is absolutely inseparable from the biologist in general and to the bacteriologist in particular, okay, माइक्रोस्कोप ने आपने बायोलोजिस्ट थी अलग न करी सक्ये, okay, जनरली काई तो बायोलोजिस्ट थी अने पर्टीक्यूलर सबजेक्ट वाइस कही है, तो बेक्टेरियोलोजिस्ट माटे माइक्रोस्कोप एक most important वस्तू छे, okay, बेक्टेरियोलोजिस्ट न अनदर पर्टीकूलर ली जोईये, तो एमा हा उसे microbiology, microbiology ने अनदर बेक्टेरियोलोजी वके सो बेक्टेरियोलोजिस्ट पर्टीकिलर ली छे, यहनी माइक्रोस्कॉप वगर काम चाल से नहीं के बेक्टे टेन जोवा माटे माइक्रोस्कॉप जो से यहनुं कोई पर स्टेडी कर वोग तो माइक्रोस्कॉप ने जरूर पर से, so the definition for the microscope microscope can be defined as the optical instrument consisting of the lenses or combination of lenses एक optical इंस्ट्रोमेंट छोगा इंस्ट्रोमेंट छे माइक्रोस्कोप कस्सिस्टिंग ओफ लेंस ओर कॊंबिनेशन ओफ लेंसे आकरके ऐक लेंसनु exponentially दिंते ओधार। ना कॉंबिनेशन थी पर माइक्रोस्कोप बनेलू होई सके for making enlarged and magnified images of minute objects कोई पर small minute object छे यहने मोटी image generate करवा माटे माइक्रोस्कोप नो यूस थाई छे okay so this is the definition for the microscope के optical instrument consisting of the lens or combination of lenses for making enlarged or magnified images of minute objects okay now simple or single microscope okay simple microscope के ने के वाई तो के it is consisting of one lens or magnifying glass held in frame usually adjustable okay simple microscope आपने के यह सिंगल माइक्रोस्कोप और simple microscope के एक खाली एक lens नो बनेलू होई okay एक lens होई अथवा तो magnifying glass पन कहीं सकाई lens ने okay एटले के आपने बिलोरी काच जे यूस करी टाइप नो okay यहने के बाई magnifying glass इंग्लिश माँ so एक lens नो अथवा तो magnifying glass नो बनेलू हसे held in frame ओके आज बाजु फ्रेम ब्रेम लगाणेली हसे व्यवस्थित अने यूस्वली एड्जेस्टेबल ओके एडले ने आपने उचु नीचु एड्जेस्ट करी सके ओर्गिनिजम ना प्रमाणे के आपने जह वस्तु ने जो भी छे ना प्रमाणे माइक्रोस्कोप ने एड्जेस्ट करी सका येवू लेंस गटवाएलो हो ये के लेंस नू अब्जेक्ट थी डिस्टन्स वधारी पन सका याना घटारी पन सका ये रितनू एड्जेस्मेंट करेलू होई छे माइक्रोस्कोप माँके सो सिम्पल माइक्रोस्कोपिक बेजिकल सिंपल माइक्रोस्कॉप इस बेजिकली मेट अप ओफ दी वन लेंस देन ओफन प्रोवाइड़ विथ स्टेंड फॉर कॉन्वेनियंट होल्डिंग ओफ दी ओब्जेक्ट ओके जेओ ओब्जेक्ट ने आपने जोगुँ छे यहने राखवा माटेनू एको यहने स्टेंड पर ओब्जेक्ट राख हिसकाई एंड तोके मीरर फोर रिफ्लेटिंग दी लाइट ओके मीरर मीरर पन प्रेजंट हसे सिंपल माइक्रोस्कॉप मा लाइट ने रिफ्लेक्ट करवा माटे ओके जिहां आपने ओब्जेक्ट राइख हुछे पर्टिक्युलरली लाइट एना पर भी जोई ए ओके एना माटे आपने मीरर नो यूस करिये छी एके लाइट छे मीरर मा पर से ने मीरर माधी रिफ्लेक्ट थाईने लाइट फोकस थासे ओके आपना ओब्जेक्टू पर सो सिंपल माइक्रोस्कॉप मा आटली वस्तु प्रेजंट होई छे के फ्रेम माँ ए अबेड़ी आपने मा इसा परेज़ बाइचने करिऊज हो थूडू रोगर बेक्ष्ट थासे इसा रिफिसल दो में राटली वस्तु परने डिसक्ष्ट थाईट होई ख़ू एटूरी मा रोगर बेक्षाणि पुर्देश करिए एक रोगर बेक्ष्ट थाईटूरी द्वारा diolar प्रणीे के सुक्ष्म जीवों फिलाई थें 대해서,याम आपनें सकता नातीlle स्टट्मेन्ट आइकुटो रोगर बेकोने 13th सेंचूरी मन गीरोलेव फ्रेस्टेरो एंड एंटोन वोन प्लेंसीज अल्सो सजेस्टेट दी सैम बट दे दी नोट हेव एनी प्रूफ ओके आ बनने साइंटिस्टे पर सैम वस्टू सजेस्ट कई रिती के डिजीज छे काईक अनिवीजीबल आम क्रीचर्स द्वारा ओके लिविंग प्राणियो द्वारा थाई छे पन तो के के एव एनी पासे कोई प्रूफ हतु नई तो के लोको पासे काई प्रूफ नो तो बढ़ एने पार सैम वस्टू सजेस्ट काई रिती एज रोगर बेकोन नाव इन 1658 पच्छी 1658 मा ओ मौंक मौंक नो मिनिंग थाई साधू साधू सन्यासी एना माटे मौंक वर्ड यूस थाई छे सो दर बढ़ धने मौंक नेम्ड एथेनेस एस किर्चर ओके ए EPA लेशेख ठीकाई बोलिस ध भर्ड रखयंग प्रूंई प्रूंई यो डिक्टेंग बोडीज ओके जे सर्ता प्राणियों ना मुरूत दे हो छे ओके एनी अंदर देन मीट मास नी अंदर मीलक मा देन डायरिया सिक्रीशन आ बधानी अंदर तोके आवा इन्वीजिबल वर्म्स प्रेजंट छे एवो एथेनेसियस किर्चर एकी धुँ ओके 1658 मा के इन्वीजिबल वर्म्स एडले के क्रूमियों इन्वीजिबल क्रूमियों जेवा कैको लिविंग ओर्गिनिजम्स आ बधा नी अंदर प्रेजंट असे के जे बोडी सडे छे ये नी अंदर छे पछी मीट नी अंदर मास नी अंदर ओके मिलक मा प्रेजंट असे डायरियल शिक्रेशन आप बधामा आबा कोईक इन्वीजिबल ओर्गेनिजम्स प्रेजन्ट छे वोस दी फर्स्ट पर्शन तु रिकोगनाईज दी सिग्निफिकन्स अफ बेक्टेरिया और अधर माइक्रोब्स इन डिजीज यह है फर्स्ट वयक टेटो के जैने डिजीज माटे बेक्टेरिया और माइक्रोब्स फ्रेजन्ट अप्रवाइजिशन्ह इन्वीं मेनल इंपोर्टंस इन्वीं शिपoureंस सम्झानों के ऑघ्र्ष जैन्वीं मेनल इन्यों areств वाचे सौथी पेला माइक्रोस्कोपिक उब्जर्वेशन करवा मा आईवू हतु के माइक्रोस्कोप नो यूज कर यहने कोई वस्तुने जोई थी वन बीज एंड विविल्स एटले के मधमाखियो और विविल्स नो मिनिंग थाई वन्दा आपने कोक्रोच कहिए ही तो एनी उपर माइक्रोस्कोपिक उब्जर्वेशन एनू करवा मा आईवू हतु बाई इटालियन फ्रांसिसको स्टेलूटी ओके यूजिंग इप्रोसकोप प्रोब्ब्ल्य सप्लाइट बाईट नी प्राइलियो कोउ नसू आ शूस ओंट आपने कोको नद्यू माइक्रोस्कोप साप्लाइट बाई बाईट वंडेशन नो उब् lige्रोड विविल्स नो ओने कोई श्कीं एक्राइविन नोदै पें कई रहो तो के इटालियन फ्रैसिस्को स्टेल उटियें नाव हावेवर दी फर्स्ट पर्सेंटो अब्जर्वेशन अबावर दी माइक्रोर्गेनिसम्स वोज दी माइक्रोस्कोपिस एंटोनी वन लिवन हुप वू लिवड इन दी डेल्फ होलेंड ओके साथी पहलो व्यक्त जेने ऑब्जर्वेशन कई रू माइक्रोर्गेनिसमने रिपोर्ट कर आभ ऊ प्रावूर इतनु अब्जर्वेशन माइक्रोर्गिनिजम्स नु जोवा मडे छे वो पेलो व्यक्ति अतो अन्टोनी वान लिवन होक इस अ माइक्रोस्कोपिस्ट स्पेसिफिकली माइक्रोस्कोपिस्ट तरिके जने उडखवा माँ आवे छे केस्ट फ़ीन तो अब्जर्वेशन आब दीमाइक्रो ओर्गिनिसम्स ङोफ अडिलर इन मेंस कलोथिंग एन ऐसे सरे बाद बार माइक्रोस्कोप अगे वह दाना समय हो इजे पाईट टाइम वैदान इन ताइम बचे एसे मैध्यों कोपार वाटे यूज करतो हो तो, okay, he made a simple microscope, he made a microscope composed of the double convex lens held between the silver plates, okay, एनने साथी पेलू microscope बनाई वोयके हो बनाई वोतो तो के double convex lens वाडू, okay, double convex lens एमना तो अनने held between the silver plate, silver plate नी वच्चे लेंस एनने राइखो तो, okay, now in his life he made 419 microscope, एनने याखी life दरिम्यान एनने 421 microscope बनाई वा, okay, कोने तो के एन्टोनी वाण लिवोन हो, his microscope could magnify around 150 to 300 times, okay, एनू magnification छे, एन्टोनी वाण लिवोन हो, के जे माइक्रोसकोप बनाई वोतो, एनू magnification 150 to 300 होतो, एल्ले के 1200 to 300 गणू, जे ओब्जेक्ट छे एन्टला गणू, आपड़े एने मोटू, जोई सक्ये, okay, the lenses used were home ground lenses mounted in brass and silver, okay, घरेज बनाउतो तो और ब्रास और सिल्वर माँ लेंस ने आजू बाजू ट्रेप करतो होतो, okay, सो एने माइक्रोसकोप 400 ने ओग्णिस माइक्रोसकोप लाइफटाइम दर्मियान बनावेला छे, एन्टोनी वान लिवोन हुके, लिवोन हुक केर्फोर्ली रेकोड़ेशन इन सीरीज ओफ लेटर्स टू, ब्रिटिस रोयल सोसाइटी, ओके, एन्ने गणा बधा उब्जर्वेशन कहीरा माइक्रोसकोप नो यूस करी ने, अने तो के एन्ने उब्जर्वेशन जह काई पन कहीरू इबदू रेकोड़ करी अने एज लेटर ब्रिटिस रोयल सोसाइटी ने आपतो, ओके, गणा बधा लेटर से एन्ने आब आप प ओके, एन्ने प्रोटो जुवाने सौथी पेला अबजव कहीरा था, प्रोटो जुवाने डिस्क्रिप्चन एन्ने आई पू, एन्ने थू लिवन्होक्स लेटर दी रोयल सोसाइटी इन दी मीड 1670s, दी एक्जिस्चन्स अफ दी माइक्रोब्स वोस रिविल्ट तु दी सा एन्ना उपर थी रोयल सोसाइटी ने पन, सौरी रोयल सोसाइटी इन साइन्टिफिक कम्यूनिटी ने एक्जिस्चन्स ओफ माइक्रोब्स विल्ट है, की दू, ओके, के माइक्रोब्स नू एक्जिस्चन्स छे, लिवन्होक्स लेटर उपर थी, इन 1683 ही इन 1683 मां बेक्टेरिया वेशे थोडूक डिस्क्रिप्चन आई पू, एना पोताना माउथ माथी जेने बेक्टेरिया लिधा ता आने, तोके, एनना उपर माइक्रोसकोपिक अब्जर्वेशन काईरू, अने एनू थोडूक डिस्क्रिप्चन आई पू, ओके, इने सू मारा गर्मा घणी बधी स्त्रिवा छे, एन वुवेर बिन सींग अ लिटल इल और नेमेटोट्स इन दी विनेगार, ओके, विनेगर नी अंदर इलो काई सू, जोयू तोके, थोडा के वा, क्रूम यो, ओके, राउंड वोम ने आपने जे काई एनेमेटोट्स, ए विनेगर अंदर स्त्रिवा बधाए वुमने जोया, बट सम अफ देम वेर सो डिस्टिंग्यूज, डिस्टिंग्यूज, ए लेके, डिस्कस्ट, सोरी, डिस्ट्गस्टेड, मिन्स के, ए लोकों ने बहु अंगम हो, तोके, आवीर इतना काई विनेगर ने अंदर आवा, काई क्रूम प्रेजंट चे, वेना खब पाईडी, तो, एट दी स्पेक्टेबल्स, देट, देवाउड दे, हेट, नेवर यूज दी विनेगर अगेन, ओके, ए लोकों ये, एम की दू, काई विनेगर में आवा येने जोया, नेमे टोट्स, एटले, एलोकों ये वोउज, ओके, सपत ल अनिमल्स, लिविग इन दी स्कम, ओन दी टीथ ओफ दी मेंस माउथ, देन देर आर में इन दी वोल किंग्डम, ओके, सुग इदू, तो, एवा लोकों ये, आवा लोकों ये, एटला बदा अनिमल्स, ओके, एटला बदा माइक्रोर्गेनिजम्स प्रेजंट छे, के जे, आखा किंग्डम मा जेटला मानसो न थी ने एटला बदा माइक्रोर्गेना कता पन वदारे माइक्रोर्गेनिजम्स तमारा मोडानी अंदर खाली प्रेजंट हसे, ओके, सो, आर इतनु इने थोडू काम, डिस्क्रिप्शन आपीने किदू छे, के माइक्टेरिया ने डिस्क आउ टू मेक तेम, ओके, लिवन हुके सु कईरू तो के के नू माइक्रोस्कोप बनाईगू, पन एने केरफूली गार्ड कईरू, ओके, आम जेलस हो तो के ना, आमार भीजा कोईने सिखडावूज न थी, ए पोतानू माइक्रोस्कोप बनाउता पोता ने आवर्थू तो पोतानी पासेज रही हूँ, और कोईने न बनाउता सिखडावू, के कोईने माइक्रोस्कोप वही चापन नहीं, ओके, सो लिवन हुक गए आपछी माइक्रोस्कोप बनाउता येने कोईने सिखडावू, नहीं, not until 200 years later, where superior microscope develops, ओके, सो लिवन हुक ना माइक्रोस्कोप तो पासेज पेला, पचे तो के, बसो वर्स, पचे आजे superior microscope अथे आपने यूस करिये चे, ये टाइप ना माइक्रोस्कोप नु डेवलोपमेंट पचे थायू, ओके, बट लिवन हुक येने कोईने पन माइक्रोस्कोप बनाउता सिखडावू, नहीं, not तो, जो, the basic principle of the modern compound microscope is the same as this, as that, discovered by Dutch spectacle maker, reputedly one, Zachary Stinson, ओके, जो, basic principle अभिना जे आपने modern compound microscope आपने लेबोरेट्यों माजे microscope आपने यूस करिये चे, ओर तमे अग्यार बार माजे microscope यूस करिया आसे, यह, कईया main principle उपर वर्क करेशे, तो, के जी principle discovered by Dutch spectacle maker, ओके, चस्मा बनावा वाड़ो एक व्यक्ति हतो, के जेने principle आपोदो, यी principle उपर जो, तिया ना modern microscope वर्क करेशे, अने नाम सूछे एस आयनू, तो, के के जेकरी सेंस आनू, अबाउट फिफ्टिन नाइंटीम, ओके, फिफ्टिन नाइंटीम मा एने आ ब्रिंसिपल आपे लो, तियूस ओफ वन लेंस, नाव लेंस सिस्टम, ओके, यूस ओफ वन लेंस, कोल्ड ऐस दी आईपिस, ओर ओके एक लेंस, छे आपने आख पासे राखिये छे माइक्रोस्कोप मा एने सूखे वाई, तो, के आईपिस ओर ओके लेंस, ओके, यूस ओफ वन लेंस, टू, मेगनिफाई दी ओल्रेडी एनलाजड इमेज, प्रोड्यूजड बाइदी फर्स्ट लेंस, देट इस ओब्जेक्टिव, ओके, आज प्रिंसिपल उपर अतियां ना मोडन माइक्रोस्कोप पन वर्क करे छे, के एक लेंस द्वारा जे ओल्रेडी मेगनिफाई थेली इमेज छे, एज इमेज ने पाचु बीजा लेंस द्वारा एनलाज करवो, आज प्रिंसिपल उपर आपना माइक्रोस्कोप पन काम करे छे, के बे लेंस जोई छे, एक अब्जेक्टिव लेंस के जे निचे आपने, जियां आपनू अब्जेक्ट मुखी एछे तियां प्रेजंट वोई छे, और एक आईपी सथवात ओक्यूर लेंस के जे, आपनी आ आपने टोटल मैग्निफिकेशन जोतु ओए, तियांना जे माइक्रोस्कोप छे आपने यूज करियो छे, बे एमा लेंस होई छे, तो आपने टोटल मैग्निफिकेशन पावर जोतु ओए, तो सु करवानू तो के के, मोडन अब्जेक्टिव लेंस अने ओक्यूलर लेंस, बने नूँ मैग्निफिकेशन पावर जे, बने नूँ भेग थाई जोने से मैग्निफिकेशन थाई, ईटी इस दी टोटल मैग्निफिकेशन सो compound microscopes give much greater magnification than the simple microscopes किमके simple microscope पा खाली आपने एकज lens यूज करी छे तो एकज lens नूँ magnification हसे पन तो के compound microscopes नी अंदर बे lens यूज करवा माँ आवे छे एना लिदे magnification पन बमनू थासे एक lens जे image magnify कर से एज image इने बिजो lens एना करता पन हधारे magnify करे छे ओके सो simple microscope करता compound microscope नू magnification सारू छे वधारे छे एन्ड आर नेसेसरी फोर विविंग एन एक्जामिनिंग दी माईन्यून अब्जेक्ट सच एस दी बेक्टेरिया आपने बेक्टेरिया जेवा सुक्ष्म जिवोने जोवा हो एकदम नाना तो एना माटे आवू compound microscope नेसेसरी छे simple microscope एक लेंस वाड़ू होई तो एनी अंदर आपने बेक्टेरिया ने अब्जव नहीं करी सकी आपने साधा माईक्रोस्कोप माँ अब्जवनों करी सकी एना माटे compound microscope जोई के जे बेलेंस सरावत होई microscope in which the final magnified image of object illuminated by the visible light is seen through the glass lens और कोल्ड एस दी optical or light microscope जे माईक्रोस्कोप माँ जे final image तयार थाई छे ए ग्लास लेंस द्वारा जोवाती होई एना सू के बाई तो के optical microscope और इल्यूमिनेटेट बाइदी visible light visible light द्वारा जोन्रेट थाती होई so it is known as the light microscope और optical microscope और अप्टिकल माईक्रोस्कोप और एनी डेफिनेशन यां आपे ली छे the use of visible light distinguishes these instruments from x-ray and electron microscopes okay अहिए जे light नो यूस थाई छे visible light नो ए आ light microscope ने बीजा टाइप ना माईक्रोस्कोप करता अलग करे छे बदामा light source चे अलग अलग हसे अने तो के जे image generate थाई चेनी mechanism पन अलग अलग हसे so अहिए visible light नो यूस थाई छे ए वस्तु आ बदा माईक्रोस्कोप ने एक बीजा थी डिस्टिंग्यूस एटले के अलग करे छे ओके x-ray microscope छे अथवा तो electron microscope छे एना थी light microscope visible light ना लिधे अलग परे छे इंधी later the final image is formed ओन दी fluorescent screen okay x-ray ओर electron microscope होई तो एमा final image के जनेरेट थाती होई fluorescent screen उपर अथवा तो photographic film उपर और plate by invisible electrons कोई plate उपर जनेरेट थाती होई okay film एडले के final image जे चे याविर इतना generate थाती होई fluorescent screen उपर अथवा तो photographic film और plate उपर by invisible electrons focused by circular magnets instead of the glass lenses okay light source नी जग्या आपने visible light यूज करिया जेनी जग्या इन्वीजिबल electrons नो यूज थासे औने तोके electrons छे इने focus करवा माटे circular magnet एललेके चुम्बक नो यूज थासे electrons ने focus करवा माटे instead of the glass lenses के जे visible light माटे आपने glass lens यूज करिये छे एनी जग्या इलेक्ट्रोन्स माटे circular magnet नो यूज करवा पड़े छे खोके सो अई लेक्ट्रोन माज् सकोप मा रितनी इमेज चुनने थ Huoi इस वस दिबरेजिक इन्च्ट्ट्ट्ट्ट्चनदवाओ धाय। भूजिए रिप मेर प्ड़े माटे ने चीज कररे शो so thank you so much students for watching this video and if you have any doubt in this lecture then please ask in the comment box thank you